हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? बहुत बहुत स्वागत है बच्चों सभी लोगों का। तो circular motion के ऊपर हम लोगों ने जो इतनी मस्त मस्त चीजें पढ़ी है, इतनी सारी चीजें जो बच्चों पढ़ी है, उसके ऊपर आज हम लोग बढ़िया से शानदार प्रकार से करने वाले हैं क्वेश्चंस। ओके, तो फटाफट से तैयार हो जाइए बच्चों, जबरदस्त लेवल के हम लोग क्वेश्चंस करेंगे आज के इस ब्यूटीफुल से लेक्चर के अंदर। तो फटाफट से देखते हैं, कुछ क्वेश्चंस हम लोग करते हैं बच्चों। मेरा नाम है Deependra Singh Naruka और मैं आप लोगों को बच्चों यहाँ पे circular motion के बढ़िया बढ़िया क्वेश्चंस कराने के लिए आज उपस्थित हुआ हूँ। तो फटाफट से स्टार्ट करते हैं बच्चों हम लोग circular motion के क्वेश्चन। उससे पहले बता दूं आपको कि आपका आगाज बैच, ये जो आगाज बैच है और शिखर बैच है, दो बैच चल रहे हैं। आगाज सुबह आठ बजे चलता है, फ्री ऑफ कॉस्ट बच्चों हम लोग आपको बैचेस प्रोवाइड कर रहे हैं lets crack NEET UG पर, जिसमें बकुल सर पढ़ाते हैं सुबह आठ बजे आपको, फिर शिवानी मैडम पढ़ाती है आपको नौ बजे, उसके बाद आपकी अर्चना मैडम पढ़ाती है दस बजे, देन आफ्टर अंशु मैडम पढ़ाती है आपका ग्यारह बजे और बारह बजे आपके नरूका जी पढ़ाते हैं। ओके, अगर हम यहाँ बात करें शिखर बैच की, तो शिखर बैच में सबसे पहले शुरुआत मैं ही करता हूँ चार बजे की। तो चार बजे बच्चों आपका बैच चलता है, जिसमें दो हज़ार तेईस के लिए हम लोग तैयारी करा रहे हैं। पांच बजे आपके फिर से शिवानी मैडम, यहाँ पे अर्चना मैडम, रात को नौ बजे पटेल सर पढ़ाते हैं और रात को सात बजे आपको पढ़ाती है अंशु मैडम। ठीक है, तो चलिए, ये फ्री ऑफ कॉस्ट है। इसके सारे कंटेंट को, कमेंट, चीजों को एक्सेस करने के लिए what you can do is, आपको बच्चों फटाफट से यहाँ पे वन सेकेंड, आपको इसके सारे कंटेंट को, कंटेंट को, कमेंट को, सारे को, आ, मतलब सारे कंटेंट को और जितनी भी चीजें डीपीपीज वगैरह, शीट वगैरह प्रोवाइड जो करी जाती है उसको लेने के लिए टेलीग्राम को आप लोग आके हमारा ज्वाइन कर लीजिए। ओके, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए बच्चों फटाफट से। थोड़ा सा डिस्टर्बेंस आ रहा होगा उसके लिए यार सॉरी यार, है ना, थोड़ा सा बच्चे लोग आसपास डिस्टर्बेंस क्रिएट कर रहे हैं, पता नहीं क्यों आज इतना खुश है बच्चे। तो चलिए, जो भी कारण है मुझे नहीं पता, बट उसके लिए मैं आपसे सॉरी बोल देता हूँ कि बच्चों को मैं डांट डूट के चुप भी नहीं करा सकता, मुझे अच्छा भी नहीं लगता वो चीज़ और करानी भी नहीं चाहिए। तो चलिए, कोई दिक्कत नहीं है बच्चों, अब तुम लोग यहाँ पे ध्यान दीजिए फटाफट से कि आप लोग टेलीग्राम पे आके जुड़ सकते हो हम लोगों से, और ये आपके मास्टर जी हैं जो पढ़ा रहे हैं यहाँ पे। बाकी हम लोग करते हैं आज क्या, हम लोग करते हैं questions on the circular motion. बहुत प्यारे प्यारे क्वेश्चन मैं आपको करवाने वाला हूं। तो पहला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, two particles A and B each are moving in uniform circular motion. Hello, each and moving in uniform circular motion in concentric circle of radii R and R B with speed V A and V B respectively. जो सर्कुल, जो सर्कल थे ना, वो दोनों कॉन्सेंट्रिक थे, मतलब कुछ ऐसा कुछ होगा, होगा हमारे साथ में यहाँ पे, ठीक है, कुछ ऐसा होगा यहाँ पे। और यहाँ पे दो कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स थे बच्चों, इस प्रकार के कुछ ऐसे मान लीजिए, एंड दोनों का जो रेडियस था, एक का आर ए था, एक का आर बी था। तो मैं लिख दूंगा कि यहाँ पे चलो ठीक है, इसका आर ए मान लो और इसका क्या मान लो, आर बी मान लो। बहुत बढ़िया जी, आर बी है ना, with speed V A and V B respectively, their time period of the rotation is same. दोनों का पीरियड ऑफ जो रोटेशन है वो सेम है। अब एक की जो स्पीड है वो कितनी है, वी ए है, और एक की जो स्पीड है वो कितनी है, वी बी है।
सॉरी वी ए है और इसकी आएगी V B. Getting my point? दोनों के अलग अलग आ जाएगी, इस प्रकार से मैं आप लिख दूंगा। तो the ratio of time period is same, the ratio of angular speed of A to that of B will be equal to what? अब भाई पूछा गया है, यहां पे बड़ी इंटरेस्टिंग सी बात बोली गई है कि दोनों का जो टाइम पीरियड है ना वो सेम है, है ना, ऑफ रोटेशन इज सेम है, तो time period of rotation is same है, है ना। अब पूछा क्या जा रहा है कि उनका एंगुलर स्पीड का जो रेशियो होगा वो क्या होएगा। भाई मेरी बात समझो, एंगुलर स्पीड क्या होती है? देखो एंगुलर स्पीड होती है 2 pi divide by time period. अब 2 पाई किसका बड़ा है? अभी बराबर होगा ना, 2 पाई तो वैल्यू है, कांस्टेंट होगी दोनों की, दोनों, दोनों के केसेस के अंदर, तो 2 पाई दोनों के केस में बराबर होगा। इसका मतलब मेरा, मैं क्या कर दूंगा यहाँ पे कि मेरा जो ओमेगा ए है वो मेरा ओमेगा बी के बराबर हो जाएगा, क्योंकि time period is already same. If time period is same then omega will be same, then ratio of the omega A and omega B will be equals to one is to one. So option number 1 is the correct answer for, uh, for this particular question. आप यहाँ पे देख सकते हो बच्चों, कोई बहुत बड़ी बात नहीं थी, बस जो वैल्यूज ऊपर आपको दे रखी थी क्वेश्चन में वो सब ऐसे ही थी, किसी भी चीज का कोई मतलब नहीं था। अगर टाइम पीरियड सेम दे रखा है तो ओमेगा सेम ही रहेगा। क्या मेरी बात यहां तक सभी लोगों को क्लियर है? तो फटाफट से आप लोग नोट डाउन कर लीजिए जल्दी से, मैं थोड़ा साइड में हो जाता हूं, फटाफट से नोट डाउन कर लीजिए बच्चों इसको, और नेक्स्ट क्वेश्चन पे अब हम आगे बढ़ते हैं। चलिए, तो ये आ गया है, particle starting from rest moves in a circle of radius r. Are you getting my point? If it attains a velocity of v naught in the nth round, its angular acceleration will be equals to what? तो उसने कितनी रफ्तार पकड़ ली है? उसने रफ्तार पकड़ ली है v naught start rest से किया था, plus two into acceleration into displacement. बच्चों यहां पे उसने रफ्तार पकड़ी है v naught, इनिशियल जीरो थी, एक्सेलरेशन कितना है I don't know, है ना। सो इट्स एंगुलर एक्सेलरेशन, तो मुझे एक्सेलरेशन ही नहीं पता मुझे, तो यहाँ पे तो मैंने एक्सेलरेशन को ए लिख दिया यहाँ पे। चलो एक काम कीजिए, स्पीड जो उसने we not पकड़ी ना, उससे पहले आप एंगुलर स्पीड निकाल लीजिए। तो यहाँ पे क्या रेडियस are दे रखा है, तो एंगुलर स्पीड हो जाएगी कितनी? तुम एक काम करो, इसको v की जगह इसको तुम क्या लिख दो, देखो तुम यहां पे लिख दो ओमेगा फाइनल, ओमेगा इनिशियल और two into alpha into theta. अब काफी इजी हो जाएगा। तो ओमेगा फाइनल कितना हो जाएगा, v naught by r. Okay, ये हो जाएगा मेरा ओमेगा फाइनल का स्क्वायर। Getting my point? तो v by are मतलब v naught by r का whole square is my omega final. Okay, अब मेरी बात हो रही है जीरो है into two into alpha. So what is alpha? So we need to find the alpha here and theta. So nth second, तो भैया एक पूरे राउंड, सॉरी nth राउंड, तो एक राउंड में टू पाई चक्कर लगाता है, तो nth में कितने चक्कर लगाएगा, टू पाई इंटू एन। अब ये काफी आसानी से सॉल्व हो जाएगा यहाँ पे। तो यहाँ पे मैं क्या लिख दूंगा, देखो ध्यान से देखिएगा, आंसर लिख रहा हूं मैं डायरेक्टली यहाँ पे बच्चों। तो जो अल्फा की वैल्यू आएगी वो आएगी मेरी we not का square, two into two four pi n into r square.
Four pi n into r square. So four pi n into r square, it is matching with option number C. So option number C is my correct answer for this particular question. So option number C is my correct answer. Okay, जल्दी से फटाफट से देखिए सॉल्यूशन को बच्चों, मस्त तरीके से आपके मास्टर जी ने सॉल्यूशन बताया, बहुत बढ़िया तरीके से, कोई परेशानी वाली बात नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, मेरे ख्याल से सब एकदम बढ़िया आपको समझ में आया है यहाँ पे। ओके, चलिए चलिए next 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 next, come on. A particle moves in a circle of radius zero five पांच centimeter with constant speed and time period 0.2 pi second. The acceleration of the particle is what? तो भाई यहाँ पे क्या बोला गया कि कांस्टेंट रेडियस दे रखा था हमको 5 सेंटीमीटर, ओके, विद कांस्टेंट। अब इस 5 सेंटीमीटर सबसे पहले किसमें कर लीजिए, मीटर में कन्वर्ट कर लीजिए, तो it will be equal to five by hundred metre. Okay, with constant speed and time period is, uh, t is given as what, 0.2 pi second. The acceleration of the particle is what? भाई एक्सेलरेशन क्या होता है यार, मैं तो इतना जानता हूं कि जो एक्सेलरेशन आएगा ना, है ना, जो एक्सेलरेशन आएगा, अब वो circular motion में मूव कर रहा है कांस्टेंट स्पीड, तो एक्सेलरेशन जो आएगा वो मात्र यही आएगा omega square into r. And what is omega, it is 2 pi by, है ना, कैपिटल टी। भाई ओमेगा क्या होता है, 2 पाई बाय कैपिटल टी। तो I can write the omega is 2 pi by capital T and what is the value of t is given, t is given as 0.2 pi. Okay, solve करा, पाई से पाई उड़ गया, 2 बाई 0.2 इज व्हाट, 10। तो भैया ओमेगा की वैल्यू आएगी 10, और यहां पे जब मैं 10 की वैल्यू पुट करूंगा ना, तो व्हाट आई विल गेट इज के 10 का स्क्वायर इंटू रेडियस आएगा पांच बटे सौ। भाई साहब 10 का स्क्वायर होता है 100, 100 से 100 निमट लेगा, बचेगा कितना, 5 मीटर पर सेकंड स्क्वायर हमारा एक्सेलरेशन आएगा। सो 5 मीटर पर सेकंड स्क्वायर बच्चों मेरा एक्सेलरेशन आएगा, और it is matching with option number D. So option number D is my correct answer for this particular question. क्या मेरी बात यहां तक बढ़िया से धांसू प्रकार से समझ में आई सभी लोगों को? तो बच्चों ये हो जाएगा मेरा option number D correct answer for this particular question. क्या मेरी बात सभी लोगों को बढ़िया से क्लियर है, अच्छे से, कोई दिक्कत तो नहीं है किसी को भी? चलिए आगे बढ़ते हैं इसी बात पे और नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। ये आ गया साहब एक और question. The angular speed of a flywheel making a 120 revolutions per minute is. अब यहां पे पूछा गया एंगुलर स्पीड। अब यार देखो, देखो एंगुलर स्पीड क्या होता है बच्चों, कितना रेडियन पर सेकंड निकालना। बेसिकली मैं कन्वर्जन करना रेडियन पर सेकंड में, किसमें दे रखा है, रिवॉल्यूशन पर मिनट में। तो भाई 120 रिवॉल्यूशन दे रखे, एक रिवॉल्यूशन में, एक रिवॉल्यूशन में 2 पाई रेडियन होता है, तो टोटल हो जाएगा 120 into 2 pi radian divided by minute. तो 60 मिनट यहाँ, सॉरी एक मिनट में 60 सेकंड होते हैं। अब काट डालिए तो कितना आएगा यहाँ पे, 4 पाई रेडियन पर सेकंड।
ओके, तो ये हो जाएगा बच्चों कितना, 4 पाई रेडियन पर सेकेंड। क्या मेरी बात यहां तक क्लियर है सभी लोगों को? तो ये हो जाएगा मेरा 4 pi radian per second is my particularly answer for this particular question. तो आई होप आपको यहां तक सब कुछ सिस्टमेटिकली बढ़िया से क्लियर हुआ होगा। क्लियर हुआ है बच्चों? चलिए आगे बढ़ते हैं। ये हो गया मेरा एक और क्वेश्चन। बहुत बढ़िया जी यार, हम लोगों ने क्या करा, हम लोग एक्चुअली बच्चों पीवाईक्यूज कर रहे हैं और सारे क्वेश्चन ना neet में कभी ना कभी आए हुए हैं, आप देख सकते हो यहाँ पे, जैसे 95 में आया है, ये वाला 11 में आया था, ये हमारा कब आया है, 19 में आया है, है ना, ये भी हमारा 19 में आया है। बहुत ही बढ़िया साहब। तो इसी प्रकार से बच्चों सारे क्वेश्चन neet में आए हुए क्वेश्चन हैं। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे देखते हैं, एक सेकंड आगे देखते हैं बच्चों हम लोग और बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन। 17 में आया हुआ क्वेश्चन है, circular motion डायनामिक्स का क्वेश्चन आ चुका है यहाँ पे। पहले हमने किसका करा, काइनेमेटिक्स का करा, अब हम डायनामिक्स का कर रहे हैं। तो भैया क्वेश्चन को देखते हैं फटाफट से। One end of string of length L is connected to a particle of mass m and other end is connected to a small peg on smooth horizontal table. Okay, if the particle moves in a circle with a speed v, the net force on the particle will be, uh, T represent tension in the string. देखो बच्चों एक बात ध्यान रखिएगा, एक बात बताता हूं मैं तुमको, हाँ यहां पे टेबल है, ठीक है, यहां टेबल है और इसको मैंने इससे कनेक्ट कर दिया है। क्या मेरी बात यहां तक समझ में आ रही है? तो मैंने इसको इस प्रकार से यहां पे कनेक्ट कर दिया है। सो भैया ये मैंने बनाया यहाँ पे, इसको कनेक्ट करके इस प्रकार से। अब मैं बात करूंगा आपके सामने कि ये टेबल है, इसको ऐसे कनेक्ट कर दिया है और यहाँ पे इसका मास है m, टेंशन लगेगा अंदर टी। अब देखो समझो यहाँ पे, यहाँ पे हो क्या रहा है, इन्होंने क्या बोला है कि, अ, if the particle moves in a circle with speed v, the net force on the particle, तो भाई नेट फोर्स क्या लगेगा? देखो यहाँ पे एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज क्या है बच्चों, इंटरेस्टिंग चीज ये है कि ये स्मूथ, एक सेकंड, ये स्मूथ टे-, अ, हॉरिजॉन्टल टेबल पे रखा हुआ है और बाहर अंदर टेंशन लग रहा है, बाहर क्या लग रहा होगा, बाहर बाहर कुछ नहीं लग रहा सर, जो टेंशन है ना वही मुझे क्या प्रोवाइड कर रहा होगा, M V square by L. ये तो समझ में आता है हम लोगों को कि जो टेंशन है वही M V square by L provide करेगा। स्पीड क्या है, कांस्टेंट है। If the particles move in circle with speed v, अरे यार हाँ, circle with speed v, speed v से मूव कर रहा है, the net force on the particle directed towards the centre will be, uh, what? So जो नेट फोर्स होगा ना एक्चुअल में वो टेंशन के बराबर ही होगा, क्योंकि बच्चों जो नेट फोर्स नेट टी अंदर की तरफ जो लग रहा है ना, एक्चुअली इसी की वजह से ये पार्टिकल सर्कल में मूव कर पा रहा है। So this is the net accel, sorry net force, और it creates the net acceleration toward the centre and that net acceleration is known as centripetal acceleration. क्या मेरी बात यहां तक क्लियर है सभी लोगों को बढ़िया से?
किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है बच्चों? बढ़िया से शानदार प्रकार से। तो चलिए ये हो गया मेरा यहाँ पे टेंशन टी हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आप आगे बढ़ते हैं फटाफट से जल्दी से। अब पता है कुछ लोग क्या करते हैं यहाँ पे, कुछ लोग बोलते हैं कि सर यहाँ पे T minus M V square by R आएगा। अबे नहीं आएगा यार, टेंशन टी आएगा, that's it. M V square by, अब लोग बोलते हैं सेंट्रीपिटल तो सेंट्रीफ्यूगल बाहर लग रहा है। अबे बहुत मैंने समझाया है ना कॉन्सेप्ट आपको किस प्रकार से होते हैं, ये वैसे ही है। गेटिंग माय पॉइंट? तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन। अब 500 KG car takes a round turns of radius 50 centimetre with velocity of 36 kilometre per hour, the centripetal force. अब भाई यहाँ पे सेंट्रीपिटल फोर्स निकालना है। सबसे पहले बच्चों v की जो वैल्यू है ना, आपकी जो v की वैल्यू है इसको आप लिख दीजिए। अब v की वैल्यू कितनी आएगी आपकी, v की वैल्यू आ रही है आपकी 36 kilometre per hour. Now what you can write is कि what is 36 kilometre per hour, इसको तुम लिख सकते हो 36,000 डिवाइडेड बाय 3600। काट पीट दीजिए, बचेगा कितना, 10 मीटर पर सेकेंड। ओके, ये हो जाएगा मेरा 10 मीटर पर सेकेंड। ठीक है, तो v आ चुका है यहाँ पे। अब मैं बात करता हूं सेंट्रीपिटल फोर्स की, तो वो होएगा मेरा mass into v square by R. तो what is mass, it is 500। What is v, it is 10 का square, and what is r, it is given as 50। Okay, zero से जीरो काट डालिए, पांच से इसको काट डालिए, कितना बचेगा, इसको काट डालिए बच्चों, कितना आएगा, जीरो से जीरो डाल दीजिए, ये आएगा 10, ये होएगा 1000 newton. So force will be 1000 newton. So option number A will be my correct answer here. क्या यहां तक मेरी बात समझ में आ रही है आप सभी लोगों को बहुत बढ़िया तरीके से? किसी को जरा सी भी दिक्कत होना तो मुझे बता दीजिएगा बच्चों, बिल्कुल सिंपलिस्टिक तरीके से मैंने बताया है कि ऑप्शन नंबर ए मेरा यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। Okay, so what I did is कि मैंने यहाँ पे बस आपकी वैल्यूज को क्या करा ना, इसको किलोमीटर पर आवर से मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करके जस्ट वैल्यू पुट कर दिया and get the answer. Okay, so this is my force, centripetal force. तो चलिए भैया आगे देखते हैं अगले सवाल को। Uh, two stones of mass m and 2m are whirled in the horizontal circle. The heavier one is of, uh, in a radius of r by 2. तो भैया दो मास थे, एक m था एक 2m था। जो हमारा हैवी वाला था उसका रेडियस था r by two and the lighter one in the radius of r। सबसे पहले बच्चों क्या करो, physics में क्वेश्चन देखते ही डायग्राम बना लो। अरे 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 हाँ, तो we have two masses and the first one is of mass what, m, है ना, m मास का है। तो वो जो है हमारा वो होरि-, दो, दोनों सर्कल हॉरिजॉन्टल है, तो कहीं पर भी mg mg का चक्कर नहीं आएगा कि नीचे की तरफ mg लग रहा होगा। So the heavier one is of radius r by two. तो जो हमारा ये जो छोटा वाला होगा बच्चे, ये मेरा r बाई टू रेडियस पे होगा, तो ये टू एम होगा और ये r बाई टू रेडियस पर होगा, और जो बड़ा वाला रेडियस होगा r, इस पे मेरा हल्का वाला मास लगेगा।
Okay, sorry m mass होगा, स्पीड तो कुछ होगी जो होगी इसकी, जो भी होगी whatever, I will write the speed. Okay, so the lighter one in radius r, तो जो हल्का वाला है उसका रेडियस आर है, भारी वाले का रेडियस आर बाई टू है। यहां तक क्लियर है साहब। देखो physics के क्वेश्चन करने का तरीका यही होता है कि हमको जो डायग्राम क्वेश्चन में दे रखा हो ना, उसको डायग्राम में हम लोग सिस्टमेटिकली लिख दें, उसके बाद फिर हम आगे बढ़े। क्या मेरी बात यहां तक सभी लोगों को क्लियर है बढ़िया से? चलिए आ, आगे बात करते हैं, tangential speed of lighter stone is n times that of the value of heavier stone. Okay, so जो टेंजेंशियल स्टोन है बच्चों, जो मेरा, एक सेकंड यहां पे मैं, मैं व्हाट आई विल से कि यहां पे जो मेरा the tangential speed of the lighter stone is, tangential speed किसकी? लाइटर स्टोन की, जो थी वो मेरी n times that of the value of heavier stone. तो इसकी मान लीजिए कि v रफ्तार होगी तो इसकी हो जाएगी n into v, okay, n into v हो जाएगी। ये ध्यान से समझिएगा यहाँ पे क्या बोला गया, tangential speed of the lighter stone. Lighter stone क्या ये है, उसकी स्पीड जो है is n times that of the value of the heavier stone when they experience same centripetal force. अब दोनों का सेंट्रीपिटल फोर्स बराबर है, तो भैया इसका सेंट्रीपिटल फोर्स हो जाएगा two m into v square by r by two. इसका क्या आएगा, इसका आएगा मेरा यहां पे m इंटू एन वी का whole square divided by r. जो कट सकता है उसको काट डालिए, m से m कट जाएगा, r से r कट जाएगा, ये ऊपर चल जाएगा, फोर वी स्क्वायर बन जाएगा, ये बन जाएगा मेरा n square into v square. भाई साहब यहां पे मेरे v स्क्वायर से v स्क्वायर को उड़ा दीजिए और n की वैल्यू आएगी two, and this is my answer. So it is matching with option number C. Getting my point बच्चों? So option number C is my correct answer for this particular question. So ये हो गई हमारी आज के बच्चों बढ़िया बढ़िया क्वेश्चंस के ऊपर बातें। अब बात यह है कि यार सेंट्रीपिटल फोर्स को या फिर इन सब चीजों को समझने के लिए अगर हमको और डिटेल में जाना हो या सर बहुत सारे क्वेश्चंस पूछने हो, आपसे डिस्कस करना हो, आपसे बैठ के प्रॉपर तरीके से पढ़ना हो, पर्सनली पढ़ना हो, डाउट पूछने हो, वन टू वन बात करनी हो या फिर डिस्कस करना हो, तो क्या करें सर? उसके लिए बच्चों तरीका है, आप मुझसे जुड़ जाइए। कैसे जुड़ोगे? नरूका टेन डाल के बच्चों आप अनअकैडमी पे आके जुड़ सकते हो, है ना। और अनअकैडमी में कहाँ पे जुड़ोगे? जैसे मेरा बैच चल रहा है टाइटन 2.0 2022 के लिए, इसमें आप आके हमसे जुड़ सकते हो। ओके, तो जैसे मैं यहाँ पे दीपेंद्र सर यहाँ पे पढ़ा रहे हैं बच्चों आपको, आपके यहाँ मनीष सर पढ़ा रहे हैं, राहुल सर पढ़ा रहे हैं, आपके अनुराग सर पढ़ा रहे हैं। 6 अक्टूबर को चालू हो चुका है बैच, तो इसमें आप आके बच्चों हमसे जुड़ सकते हो और बहुत बढ़िया तरीके से पढ़ सकते हो। उसके अलावा अनअकैडमी बच्चों बहुत सारे बैचेस चलते रहते हैं, तो आप किसी भी बैच से किसी बैच को ले सकते हो। यहाँ पे क्या होता है ना, यहाँ पे आपको टाइमिंग के साथ सब्सक्रिप्शन लेना होता है। जैसे इस समझिए, जैसे मैं आपको बताऊं कि भाई सब्सक्रिप्शन का क्या मतलब होता है। सब्सक्रिप्शन पहली बात तो लाइव क्लास मिलती है, इंटरेक्ट कर सकते हो एजुकेटर के साथ, live polls and leader board होता है, टेस्ट सीरीज चलती है, लाइव डाउट सेशंस होते हैं बच्चों यहाँ पे। सर ये अजीब सी फोटो के लिए एक्चुअली ये वीडियो है, but due to the problem in my board, मतलब ये जो मेरा डिजिटल बोर्ड है इसके अंदर वो वीडियो चल नहीं सकता, तो आपको फोटो सब टाइप दिखाई दे रहा है। अदरवाइज सिंपल पीपीटी में वो चलता हुआ वीडियो था वो, है ना। मैंने यहाँ पे पीपीटी नहीं चलती इसके अंदर, तो थोड़ी सी टेक्निकल लफड़ा है। तो देखो समझो, आप जैसे ही यहाँ पे बच्चों प्लस के ऊपर जाते हो तो प्लस में आपको क्या क्या मिलता है, इंडिया के best educator, interactive live classes, structure course and PDF, live test and quiz, ये सारी चीजें आपको मिल जाती है बच्चों बस प्लस के अंदर मात्र थर्टी फोर थाउजेंड सिक्स फिफ्टी में, और या फिर फिफ्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड में ट्वेल्व, ट्वेंटी फोर मंथ्स या ट्वेल्व मंथ्स का। ट्वेल्व मंथ्स का क्या मतलब है सर? ट्वेल्व मंथ्स का बच्चा मतलब यह है कि आप बारह महीने में चाहे जितने बैचेस से पढ़ सकते हो, चाहे जितने टीचर से पढ़ सकते हो, चाहे जितनी बार पढ़ सकते हो, चाहे जितनी बार टॉपिक को पढ़ सकते हो, है ना। ये होता है इसका अनलिमिटेड एक्सेस। और कोड क्या है, नरूका टेन, आप देख सकते हो यहाँ पे आपको कोड पुट करना है नरूका टेन, और आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाता है। ये डिस्काउंट के बाद की फीस है। गेटिंग माय पॉइंट? तो ये प्लस है। अगर मैं आइकॉनिक की बात करूं तो आइकॉनिक में प्लस के सारे बेनिफिट्स के साथ आपको one to one live mentorship मिलती है, आपको one to one live doubt मिलते हैं, आपको जो नोट्स मिलते हैं ना प्लस में एप्लीकेशन में मिलेंगे, पर आइकॉनिक में घर पे किताबें आएंगी बनके, ठीक है, प्रिंटेड नोट्स के हिसाब से। इसकी जो फीस है बच्चों थोड़ी ज्यादा होती है क्योंकि इसमें फीचर भी बहुत अच्छे अच्छे हैं। तो इसकी जो फीस है वो है फिफ्टी एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड साल भर की और नाइन्टी थाउजेंड ट्वेंटी फोर मंथ्स की। ओके, और इसमें भी नरूका टेन डालने के बाद आपको ये, ये फीस का यहाँ पे मिल जाएगा। ओके, तो नरूका टेन डाल के बच्चों आप फटाफट से ग्रैब कर सकते हो। जल्दी से जितने भी लोग ढंग से पढ़ना चाहते हैं, सिस्टमेटिकली पढ़ना चाहते हैं, आ जाइए और पढ़ना शुरू कर लीजिए बच्चों। आ, इससे बढ़िया सिस्टम आपको और कहीं नहीं मिलेगा क्योंकि यहाँ पे आपको हर चीज में अनलिमिटेड एक्सेस है। अगर मैं आगे बात करूं कि जैसे मान लीजिए कि बच्चों कुछ लोगों को लगता हो कि सर हम लोग कोई फ्री में नहीं पढ़ सकते क्या, कोई फ्री ऑप्शन है क्या? देखो बच्चों यूट्यूब पे तो फ्री पढ़ा ही रहे हैं हम लोग बढ़िया तरीके से, है ना, स्पेशल भी फ्री पढ़ा ही रहे हैं। फिर भी अगर मान लीजिए आपको प्लस को फ्री पढ़ना है तो आप ये टेस्ट दीजिए। इस टेस्ट में if you get the one two three rank then you can access the whole year plus subscription completely free. Okay, अगर चार से दस आती है तो पिचहत्तर परसेंट में पढ़ सकते हो आप। ग्यारह से पचास में पचास परसेंट की स्कॉलरशिप मिल जाएगी और डेढ़ इक्यावन से डेढ़ सौ रैंक में आपको पच्चीस परसेंट की स्कॉलरशिप मिल जाएगी। तो ये तो बहुत अच्छी स्कॉलरशिप है बच्चों, ये तो पूरी हो गई स्कॉलरशिप। इसमें पचहत्तर परसेंट स्कॉलरशिप मिल रही है, मतलब पच्चीस परसेंट ही फीस लगेगी, तो बहुत अच्छा मतलब आपका सिस्टम बन सकता है। तो ये कब होता है सर? हर संडे होता है, ग्यारह बजे फ्री टेस्ट होता है। इसमें भी आप नरूका टेन डाल के टेस्ट दीजिए एंड अगर आपकी अच्छी रैंक आती है तो डेफिनेटली Unacademy आपको इसमें फ्री भी प्रोवाइड करेगा अगर आपकी अच्छी रैंक आती है तो, है ना। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों, कमान फटाफट से। और नेक्स्ट लास्ट बात यह है कि फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर मार दीजिए, घंटी दबा दीजिएगा बच्चों। और वीडियो को लाइक करने से, चैनल को सब्सक्राइब करने से मन को शांति मिलेगी और फटाफट से चैनल को वन मिलियन हम लोगों को पहुंचाना है। ओके, तो भैया यहाँ पे जल्दी से बात कर रहे हैं हम लोग बहुत अच्छे से, और सारी बातें हो गई है, तो फटाफट से बच्चों जल्दी से सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और लाइक जरूर मार दीजिएगा। बाकी मैं आपसे यही कहूंगा कि नरूका टेन है, यूज कीजिए, आइए, और अगर सच में पढ़ना चाहते हो, सच में कमिटेड हो अपनी पढ़ाई के लिए, तो फटाफट से आ जाइए और ढंग से पढ़ाई कीजिए। ओके, तो थैंक यू सो मच बच्चों जुड़ने के लिए, आने के लिए, वीडियो को देखने के लिए, समझने के लिए, क्वेश्चंस करने के लिए। सो हैप्पी लर्निंग, जय हिंद, थैंक यू।